डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आज की क्लास में। Class12 Maths के चैप्टर 1 संबंध और फलन, रिलेशन और फंक्शन में आज हम समझेंगे फलनों के प्रकार को, टाइप्स ऑफ फंक्शंस। फलन क्या होते हैं इसे डिटेल में समझने के लिए आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक दे दिया गया है। इस वीडियो के लिंक पर जाकर के आप इसे डिटेल में समझ सकते हैं। क्लास 11 में भी आप लोगों ने कुछ प्रकार के फलनों को पढ़ा था जो कि ग्राफ पर आधारित हैं, और ये फलन है तत्समक फलन, आइडेंटिटी फंक्शन, अचर फलन, कांस्टेंट फंक्शन, मापांक फलन, मॉड्यूलस फंक्शन, चिन्ह फलन, सिग्नम फंक्शन, महत्तम पूर्णांक फलन, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। अब हम मैपिंग पर आधारित फलनों के प्रकार को पढ़ेंगे। सबसे पहले समझते हैं एक एक ही फलन को। इंग्लिश में इसे कहा जाता है वन वन फंक्शन। इसे समझने के लिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। माना समुच्चय x से समुच्चय y पर एक फलन है f। समुच्चय x को प्रांत मीन्स डोमेन कहा जाता है और समुच्चय y को सहप्रांत मीन्स कोडोमेन कहा जाता है। माना यह जो फलन है f, इसके अकॉर्डिंग डोमेन x का एलिमेंट a कोडोमेन y के एलिमेंट 2 से रिलेटेड है। मीन्स a की इमेज 2 है, a का प्रतिबिंब 2 है और 2 डोमेन x के और किसी दूसरे एलिमेंट की इमेज नहीं है। 2 केवल a की ही इमेज है। B की इमेज है 1 और 1 भी और किसी दूसरे एलिमेंट की इमेज नहीं है, ये केवल b की इमेज है। और c की इमेज है 3 और 3 भी केवल एक एलिमेंट c की ही इमेज है। और कोडोमेन y का एलिमेंट 4 डोमेन x के किसी भी एलिमेंट का इमेज नहीं है। फलन की यह खासियत भी होती है कि डोमेन का तो प्रत्येक एलिमेंट का कोडोमेन के एलिमेंट के साथ रिलेशन होता है, लेकिन यह जरूरी नहीं है कि कोडोमेन का भी प्रत्येक एलिमेंट डोमेन के एलिमेंट के साथ रिलेटेड हो। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि डोमेन x के अलग-अलग एलिमेंट्स की कोडोमेन में अलग-अलग इमेज है। इस प्रकार के फंक्शन को ही एक एक ही मीन्स वन वन फंक्शन कहा जाता है और इसे इंजेक्टिव फंक्शन भी कहा जाता है। वन वन फंक्शन, इसके नाम से ही पता चलता है one two one function means domain के हर एक एलिमेंट की कोडोमेन में एक अलग इमेज है। तो इस तरह से एक एक ही फलन को इस प्रकार से परिभाषित किया जा सकता है। समुच्चय x से समुच्चय y में एक फलन f एक एक ही फलन कहलाता है यदि f के अंतर्गत x के भिन्न अवयवों के प्रतिबिंब भी भिन्न होते हैं।
इसकी मैथमेटिकल डेफिनेशन इस तरह से होगी कि यदि डोमेन x के दो एलिमेंट्स x1 और x2 के लिए f of x one बराबर f of x to है और यदि यह एक एक ही फलन है तो x1 और x2 भी बराबर होंगे। मीन्स x1 और x2 ये दो अलग अलग एलिमेंट्स नहीं होंगे, ये दोनों एक ही एलिमेंट्स होंगे। और इसी परिभाषा के आधार पर हम चेक कर सकते हैं कि कोई फलन एकीकी है या नहीं है। अब एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। माना समुच्चय x से समुच्चय y पर एक फलन है f और इस फलन के अकॉर्डिंग समुच्चय x के एलिमेंट्स a की इमेज वन है और b की इमेज भी वन है और c की इमेज टू है। और को डोमेन y का एलिमेंट थ्री छूट गया है, यह डोमेन x के किसी भी एलिमेंट की इमेज नहीं है। तो इस फ़ंक्शन में आप देख सकते हैं कि डोमेन x के दो एलिमेंट्स a और b दोनों की सेम इमेज है, दोनों की एक ही इमेज है। A और b दोनों की इमेज एक है। तो इस प्रकार के फलन को जिसमें डोमेन के दो या दो से अधिक एलिमेंट्स की सेम इमेज होती है, एक ही प्रतिबिंब होता है, इस प्रकार के फलन को बहु एक फलन कहा जाता है। इंग्लिश में इसे कहा जाता है मैनी वन फ़ंक्शन। इसकी मैथमेटिकल डेफिनेशन इस प्रकार है, डोमेन x के दो एलिमेंट्स x1 और x2 यदि ये आपस में बराबर ना हो, means x1 is not equal to x2, लेकिन इनकी इमेजेस सेम है, इनके प्रतिबिंब समान है, means f of x one is equal to f of x two. तो इस तरह के फलन को बहु एक फलन मीन्स मैनी वन फ़ंक्शन कहा जाता है। अब हम समझेंगे आच्छादक फलन को। इंग्लिश में इसे ऑन टू फ़ंक्शन कहा जाता है, इसे सर्जेक्टिव फ़ंक्शन भी कहा जाता है। इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। माना समुच्चय x से समुच्चय y में एक फलन है f और इस फलन के अकॉर्डिंग डोमेन x के एलिमेंट्स a की इमेज है टू, b की इमेज है वन और c की इमेज भी टू है और d की इमेज है थ्री। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि को डोमेन y का हर एक एलिमेंट डोमेन x के किसी न किसी एलिमेंट की इमेज है, मीन्स को डोमेन के हर एक एलिमेंट का डोमेन में एक प्री इमेज है। को डोमेन y में ऐसा कोई एलिमेंट नहीं है जो डोमेन x के किसी भी एलिमेंट की इमेज ना हो, इसलिए इस तरह के फलन को आच्छादक फलन कहा जाता है। आच्छादक मीन्स आच्छादित करना, मीन्स कवर करना, क्योंकि इसमें पूरा कोडोमेन y cover हो रहा है, इसमें कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं छूटा है जो डोमेन के किसी भी एलिमेंट की इमेज ना हो। तो आच्छादक फलन को इस तरह से परिभाषित किया जाएगा। समुच्चय x से समुच्चय y में एक फलन f आच्छादक फलन कहलाता है यदि f के अंतर्गत y का प्रत्येक अवयव x के किसी न किसी अवयव का प्रतिबिंब होता है।
इसकी गणितीय परिभाषा इस प्रकार है, प्रत्येक small y belongs to capital Y के लिए मीन्स कोडोमेन वाई के हर एक एलिमेंट के लिए कैपिटल एक्स मीन्स डोमेन में एक ऐसे अवयव स्मॉल एक्स का अस्तित्व है कि f of x is equal to y। अब समझते हैं अंतःक्षेपी फलन को, इंग्लिश में इसे इनटू फंक्शन कहा जाता है। इसे समझने के लिए वही एग्जाम्पल ले लेते हैं जो हमने एक ही फलन को समझने के लिए लिया था। माना समुच्चय x से समुच्चय y में एक फलन है f और इस फलन f के अकॉर्डिंग डोमेन x के एलिमेंट्स a की इमेज है 2, b की इमेज है 1 और c की इमेज है 3 और कोडोमेन y का एलिमेंट 4 डोमेन x के किसी भी एलिमेंट की इमेज नहीं है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इस फंक्शन f में कोडोमेन y में एक ऐसा एलिमेंट 4 है जो डोमेन के किसी भी एलिमेंट की इमेज नहीं है। तो इस प्रकार के फलन जिसमें कोडोमेन y में कम से कम एक अवयव डोमेन x के किसी भी अवयव का प्रतिबिंब नहीं होता है, अर्थात कोडोमेन y में कम से कम एक अवयव का डोमेन x में कोई पूर्व प्रतिबिंब प्री इमेज नहीं होता है, अंतःक्षेपी फलन कहलाता है। अब एक और फलन को समझते हैं। माना समुच्चय x से समुच्चय y में एक फलन है f और इस फलन f के अंतर्गत डोमेन x के एलिमेंट a की इमेज है 3, b की इमेज है 1 और c की इमेज है 2। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि यह एक एक ही फलन वन वन फंक्शन है, क्योंकि डोमेन x के अलग अलग एलिमेंट्स की कोडोमेन में अलग अलग इमेज है। और यह आच्छादक फलन ऑन टू फंक्शन भी है, क्योंकि कोडोमेन y में कोई भी एलिमेंट नहीं छूटा है। कोडोमेन के प्रत्येक एलिमेंट का डोमेन x में एक प्री इमेज है। तो इस प्रकार का फलन जो एकेकी व आच्छादक दोनों होता है, एकेकी आच्छादी फलन कहलाता है। इंग्लिश में इसे कहते हैं one one on to function और इसे बाइजेक्टिव फंक्शन भी कहा जाता है। इन सभी फलनों को समझने के बाद आइए शुरू करते हैं इन पर आधारित प्रश्नावली एक दशमलव दो। प्रश्नावली एक दशमलव दो में सबसे पहले डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर वन। सिद्ध कीजिए कि फलन f of x is equal to one upon x द्वारा परिभाषित फलन f from R star to R star. तो ये जो फलन है इसका डोमेन आर स्टार है और कोडोमेन भी आर स्टार है, एक एक ही तथा आच्छादक है। तो हमें सिद्ध करना है कि ये जो फलन हमें दिया है ये एक एक ही तथा आच्छादक है, मीन्स वन वन ऑन टू है। और जो फलन वन वन ऑन टू होता है इसे बाइजेक्टिव भी कहा जाता है। और यहाँ पे जो आर स्टार है ये सभी शून्येतर वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है। शून्येतर मतलब शून्य को छोड़कर बाकी सभी वास्तविक संख्याएं। अगर आप एनसीईआरटी की हिंदी वाली बुक देखेंगे तो वहां पर ऋणेतर लिखा है जो कि गलत है, तो यहाँ पे करेक्शन करना, ऋणेतर की जगह पे शून्येतर होगा, ठीक है। और ये क्वेश्चन का दूसरा पार्ट है जिसे हम बाद में डिस्कस करेंगे, अभी इसका फर्स्ट पार्ट को ही डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे फलन जो है एफ ये दिया है आर स्टार से आर स्टार पर, डोमेन भी आर स्टार है और कोडोमेन भी आर स्टार है। तो जब कभी हमें किसी फलन को एक ही किया हुआ आच्छादक चेक करना होता है तो ये उसके डोमेन और कोडोमेन पर निर्भर करता है, ठीक है। और इसका जो डोमेन है कोडोमेन दोनों आर स्टार है और आर स्टार शून्येतर वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है। मीन्स शून्य को छोड़कर, जीरो को छोड़कर बाकी सभी वास्तविक संख्याएं, शून्य को छोड़कर बाकी सभी वास्तविक संख्याएं, ठीक है। और फलन है f of x is equal to one upon x, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो फलन हमें दिया है हम इससे भी समझ सकते हैं कि जो डोमेन यहाँ पे दिया है शून्येतर वास्तविक संख्याएं ये कैसे है। अगर हम यहाँ पे x के जगह पर जीरो लेंगे तो ये नॉट डिफाइंड नंबर बन जाता है वन अपॉन जीरो और फलन अपरिभाषित हो जाएगा, नॉट डिफाइंड हो जाएगा, ठीक है। बाकी अगर यहाँ पे x के जगह पर कोई भी वास्तविक संख्या रखते हैं, कोई भी रियल नंबर रखते हैं, तो बाकी सभी वास्तविक संख्याओं के लिए फलन परिभाषित है जीरो को छोड़कर। इसलिए यहाँ पे जो इसका डोमेन दिया गया है ये शून्येतर वास्तविक संख्याओं का समुच्चय दिया गया है, ठीक है। तो हमें सिद्ध करना है कि एक एक ही और आच्छादक है, तो सबसे पहले चेक कर लेते हैं कि वन वन है, ठीक है। और एक एक की परिभाषा के अनुसार एक एक ही फलन वो होता है जिसमें डोमेन के डोमेन के भिन्न अवयवों के प्रतिबिंब भिन्न होते हैं, अलग-अलग एलिमेंट्स के प्रतिबिंब अलग-अलग होंगे। तो इसके लिए हम डोमेन में दो एलिमेंट्स x1 और x2 लेंगे, और अगर ये फलन एक एक ही है तो एक एक ही के लिए अगर x1 और x2 की इमेज अगर बराबर है तो x1 और x2 भी बराबर होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले डोमेन में दो एलिमेंट्स x1 और x2 को सपोज करेंगे। तो माना x1 और x2 domain में दो एलिमेंट्स हैं, belongs to R star. R star means set of non zero real numbers, ठीक है। और माना इनकी जो इमेज है ये ये दो एलिमेंट्स इस प्रकार है कि सच that इस प्रकार है कि इनके प्रतिबिंब आपस में बराबर है, ठीक है। तो फलन की परिभाषा के अनुसार, फलन की परिभाषा है f of x is equal to one upon x. इसके अनुसार x1 की इमेज, x1 का प्रतिबिंब होगा वन अपॉन एक्स वन और x2 का प्रतिबिंब होगा वन अपॉन एक्स टू, ठीक है। तो यहाँ पे ये आ चुका है one upon x one is equal to one upon x two. तो इसलिए इसका अगर व्युत्क्रम करते हैं, दोनों साइड में व्युत्क्रम करते हैं, रेसिप्रोकल करते हैं, तो ये हो जाएगा एक्स वन बराबर एक्स टू, ठीक है। तो यहाँ पे हमने डोमेन में दो एलिमेंट x1 और x2 suppose किए थे और इनके प्रतिबिंब बराबर माने थे, तो x1 और x2 भी बराबर आए। इसका मतलब है कि जो x1 है वो x2 के बराबर है, मतलब ये x1 और x2 दो अलग-अलग एलिमेंट्स नहीं है, ठीक है, ये दोनों एक ही एलिमेंट्स हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस फलन के लिए डोमेन के अलग अलग एलिमेंट्स की इमेज अलग अलग होगी, भिन्न भिन्न अवयवों के प्रतिबिंब भिन्न भिन्न होंगे, और इसीलिए ये जो ये जो फलन है ये एक एक ही फलन है, ठीक है। तो इसीलिए जो फलन हमें दिया है f, कैसा फलन है? एक एक ही फलन है, एक एक ही फलन है, ठीक है। तो ये वन वन फंक्शन है, एक एक ही फलन है, ठीक है। तो एक एक ही इस तरह से सिद्ध किया जाता है। डोमेन में दो elements x one x two suppose किए जाते हैं, फिर इनके इमेजेस को बराबर लिया जाता है, f of x one is equal to f of x two, ठीक है। तो अगर एक्स वन बराबर एक्स टू आ जाता है तो वो एक एक ही फलन होगा, ठीक है। और अगर एक्स वन एक्स टू बराबर नहीं है तो वो एक एक ही नहीं होता है, वो बहु एक फलन होता है, ठीक है। अब प्रूफ करते हैं कि ये ऑन टू फंक्शन है। आच्छादक सिद्ध करने के लिए आच्छादक की जो परिभाषा है उसके अनुसार कोडोमेन का जो हर एक एलिमेंट है वो डोमेन के किसी ना किसी एलिमेंट की इमेज होना चाहिए। मीन्स कोडोमेन के हर एक एलिमेंट का को डोमेन में एक प्री इमेज होना चाहिए, ठीक है। तो इसे सिद्ध करने के लिए आ, ये फंक्शन है यहाँ पे y is equal to f of x, ठीक है। Y is equal to f of x is equal to one upon x है। तो आच्छादक सिद्ध करने के लिए x को y के पद में लिखना होता है। तो यहाँ पे हम इसको x को x को y के पद में लिखेंगे। X को y के पद में लिखने के लिए व्युत्क्रम करेंगे तो ये आ जाएगा x is equal to one upon y, ठीक है। तो सबसे पहले x को y के पद में लिखना होता है आच्छादक को चेक करने के लिए। X को y के पद में लिखने के बाद अब इसमें आच्छादक देखने के लिए हमें डोमेन और कोडोमेन को देखना होता है, ठीक है। जो x होता है ये बिलोंग्स करता है डोमेन को, मीन्स x domain का एलिमेंट होता है, और y belongs to codomain, y codomain का एलिमेंट होता है, ठीक है। तो y कोडोमेन यहाँ पे r star है, तो y belongs to r star, y जो है ये नॉन जीरो रियल नंबर है, x also belongs to r star, ये भी नॉन जीरो रियल नंबर है। तो y non zero real number है, तो यहाँ पे अगर हम कोई भी रियल नंबर यहाँ पे रखते हैं, कोई भी नॉन जीरो रियल नंबर रखते हैं, तो x भी हमें रियल नंबर मिलेगा, नॉन जीरो रियल नंबर मिलेगा, ठीक है। अगर यहाँ पे कोई भी वास्तविक संख्या रखी जाए y के स्थान पर तो x भी हमें क्या मिलेगा, वास्तविक संख्या मिलेगा, नॉन जीरो रियल नंबर मिलेगा, शून्येतर वास्तविक संख्या मिलेगी। तो ये it belongs to R star, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो कोडोमेन में y है, हर एक y कोई भी ऋणेतर वास्तव सॉरी शून्येतर वास्तविक संख्या यहाँ पे जब रखी जाएगी, नॉन जीरो रियल नंबर रखा जाएगा, तो उसके लिए हमें x जो है शून्येतर वास्तविक संख्या मिलेगी, मीन्स डोमेन में x का अस्तित्व होगा हर एक y के लिए, ठीक है। तो उसको इस तरह से लिखा जाएगा, इसीलिए प्रत्येक प्रत्येक y belongs to R star codomain का हर एक एलिमेंट, ये कोडोमेन है, यहाँ पे जो आर स्टार लिखा है ये कोडोमेन है, कोडोमेन के लिए के लिए डोमेन में x का अस्तित्व होगा, ठीक है। Domain set of non zero real number है आर स्टार, ये डोमेन है, ये वाला आर स्टार कोडोमेन है और ये वाला आर स्टार डोमेन है। डोमेन मीन्स प्रांत, ठीक है। तो कोडोमेन के हर एक एलिमेंट y के लिए डोमेन में एक एलिमेंट x का अस्तित्व है, प्रत्येक y के लिए x का अस्तित्व है, अस्तित्व अस्तित्व इस प्रकार है, इस प्रकार है, इस प्रकार है कि जो y है वो x का प्रतिबिंब है, means y is equal to f of x, means codomain का हर एक एलिमेंट डोमेन के किसी ना किसी एलिमेंट का प्रतिबिंब है। कोडोमेन के हर एक एलिमेंट के लिए डोमेन में एक प्री इमेज है, पूर्व प्रतिबिंब है, ठीक है। It means ये कैसा फलन हुआ, ये आच्छादक फलन है, इसीलिए f is onto function, onto को सर्जेक्टिव भी कहते हैं, इसलिए f एक आच्छादक फलन है, आच्छादक फलन है, ठीक है। तो इस तरह से हमने प्रूफ कर दिया है कि जो फलन है from R star to R star ये एक एक ही और आच्छादक दोनों हैं, और जो फलन एक एक ही आच्छादक दोनों होते हैं इसे बाइजेक्टिव फंक्शन भी कहते हैं। अब इस प्रश्न के दूसरे पार्ट को डिस्कस करते हैं। दूसरा पार्ट इसका ये है, यदि प्रांत आर स्टार को एन से बदल दिया जाए, मीन्स अगर अब डोमेन को पहले तो ये आर स्टार था, अब इसको आर स्टार से एन में बदलना है, means set of natural number, प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय से बदल दिया जाए, जबकि सह प्रांत पूर्ववत आर स्टार ही रहे और जो कोडोमेन है वो आर स्टार ही रहे, तो भी क्या परिणाम सत्य होगा? मीन्स क्या तब भी परिणाम यही होगा कि ये वन वन ऑन टू होगा, एक एक ही आच्छादक, ठीक है। तो एक एक ही के लिए तो सेम यही स्टेप्स होंगे जैसे हमने पहले R star to R star के लिए किया था, ठीक है। तो अब यहाँ आच्छादक देख लेते हैं, आच्छादक में क्या फर्क पड़ेगा, ठीक है। तो एक ही की तो होगा फ्रॉम, अब जो फलन है ये, अब ये है From natural number to R star. अब domain set of natural number है और codomain set of non zero real number है, ठीक है। फलन वही है, f of x is equal to one upon x, ठीक है। तो ये फलन वन वन होगा, एक एक ही होगा, ठीक इसी तरह से ये कर लेंगे आप। ऑन टू चेक करते हैं, ठीक है। और ऑन टू चेक करने के लिए हमें चेक करना होता है कि कोडोमेन का हर एक एलिमेंट के लिए डोमेन में एक प्री इमेज है या नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए x को y के पदों में लिखेंगे। फलन है y is equal to f of x, y is equal to f of x जो है ये वन अपॉन एक्स है। X को y के पदों में लिखना है तो x is equal to one upon y, reciprocal कर देंगे दोनों साइड में, ठीक है। तो अब हमें ये देखना होता है कि जो x और y जो है, x belongs to domain, x belongs to natural number, x प्राकृतिक संख्या है, and y belongs to codomain. Codomain यहाँ पे r star है, set of non zero real number, y belongs to set of non zero real number, ये नॉन जीरो रियल नंबर है, शून्येतर वास्तविक संख्या है, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पे देखना है कि यहाँ पर अगर हम कोई भी शून्येतर वास्तविक संख्या रखें, कोई भी रियल नंबर रखें, तो क्या हमें x, x क्या होना चाहिए, x natural number होगा। तो क्या हर एक नॉन जीरो रियल नंबर के लिए, शून्येतर वास्तविक संख्या के लिए क्या हमें x मिलेगा, क्या प्राकृतिक संख्या मिलेगी हर बार? तो ऐसा नहीं होगा। जैसे कोई भी नंबर यहाँ पे लेते हैं y, y कोई भी रियल नंबर है, तो अगर हम y को यहाँ पे टू लें, ठीक है, y बराबर y बराबर दो ले, कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हो, ठीक है, इसके लिए एग्जाम्पल देना पड़ेगा। Y बराबर दो ले, ठीक है, तो ये आएगा x बराबर एक बटा y की जगह पे क्या लेना है, दो लेना है, एक बटा दो, ठीक है। Y बराबर दो, ये नॉन जीरो रियल नंबर है, शून्येतर वास्तविक संख्या है। तो जब यहाँ पे y बराबर दो रखा तो x बराबर हमको मिला एक बटा दो, और x क्या होना चाहिए, नेचुरल नंबर आना चाहिए था, x belongs to natural number, और एक बटा दो जो है ये नेचुरल नंबर नहीं है, it does not belongs to natural number, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि जो y बराबर दो जो है ये एक बटा दो की इमेज है, ये एक बटा दो का प्रतिबिंब है। तो जब ये r star to r star था, means set of non zero real number to set of non zero real number था, तो एक बटा दो तो वास्तविक संख्या है, नॉन जीरो रियल नंबर है, ठीक है। तब तो दो जो है वो एक बटा दो का प्रतिबिंब है, लेकिन जो एक बटा दो है, अब क्योंकि यहाँ पे domain set of natural number है, प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय है, और एक बटा दो प्राकृतिक संख्या नहीं है, इसका मतलब ये हुआ कि को डोमेन आर स्टार में दो y बराबर दो के लिए Domain natural set of natural number में कोई प्री इमेज नहीं है, ठीक है, क्योंकि एक बटा दो जो है ये सेट ऑफ नेचुरल नंबर में नहीं होता है। इसका मतलब ये किसी का प्रतिबिंब नहीं होगा, इसके लिए कोई प्री इमेज नहीं है, ठीक है। तो उसको यहाँ पे इस तरह से लिखा जा सकता है, क्योंकि y बराबर दो दो जो कि क्या है, it belongs to R star के लिए के लिए जो डोमेन है उसमें कोई x नहीं है। डोमेन क्या है? Set of natural number, set of natural में कोई x नहीं है, के लिए x का अस्तित्व नहीं है, अस्तित्व नहीं है, ठीक है। तो इसलिए कैसा फलन होगा? ये आच्छादक फलन नहीं है, अंतःक्षेपी फलन है, ठीक है। और कोई भी एग्जांपल ले सकते थे, अगर हम x बराबर थ्री लेते तो one upon three, one upon three भी नेचुरल नंबर नहीं है, ठीक है। तो कोई भी एग्जाम्पल इस तरह से लिया जा सकता है। तो इस तरह से दो, तीन, चार ये किसी की भी प्रतिबिंब नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए f आच्छादी फलन नहीं है, f आच्छादक फलन नहीं है। तो कैसा फलन है ये? अंतःक्षेपी फलन है, आच्छादक फलन नहीं है, ठीक है। तो आपने देखा कि जब हमने डोमेन चेंज किया, डोमेन चेंज करने से एकीकी तो है लेकिन आच्छादक नहीं है। तो किसी फलन का एकीकी या आच्छादक होना जो है ये डोमेन और कोडोमेन पर निर्भर करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित फलनों के एकीकी तथा आच्छादक गुणों की जांच कीजिए। तो सबसे पहले इसके फर्स्ट पार्ट को डिस्कस करते हैं। फलन दिया हुआ है f of x is equal to x square द्वारा ये प्रदत्त फलन है और ये from natural number to natural number, domain भी नेचुरल नंबर है और को डोमेन भी सेट ऑफ नेचुरल नंबर है, ठीक है। तो हमें इसके एकीकी और आच्छादक गुणों की जांच करनी है, ठीक है। तो फंक्शन है f of x is equal to x square और ये जो फलन है ये है from natural number to natural number, ठीक है। तो सबसे पहले इसके एक एक ही गुणों की जांच करते हैं, वन वन होने की जांच करते हैं। वन वन के लिए हम चेक करते हैं कि डोमेन के अलग अलग एलिमेंट्स की अलग अलग इमेज है या नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए डोमेन में दो नेचुरल नंबर, दो इसमें एलिमेंट सपोज करेंगे एक्स वन एक्स टू, और अगर इनकी इमेज बराबर है f of x one is equal to f of x two, तो अगर ये एक ही होगा तो एक्स वन बराबर एक्स टू होगा, और अगर ये एक ही की नहीं है तो एक्स वन और एक्स टू अलग अलग होंगे, एक्स वन एक्स टू आपस में बराबर नहीं होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले डोमेन में दो एलिमेंट सपोज करने हैं माना x1 और x2 दो नेचुरल नंबर है, it belongs to set of natural number, ठीक है। और ये दो नेचुरल नंबर इस प्रकार हैं कि सच that, इस प्रकार हैं कि इनके प्रतिबिंब बराबर हैं, x1 बराबर है f of x one बराबर f of x two, ठीक है। फलन की परिभाषा के अनुसार f of x is equal to x square के अनुसार x1 की इमेज होगी x one square और x2 की इमेज होगी x to square, ठीक है। अब थोड़ा इसको सिंप्लीफाई करते हैं, x to square को इधर लेके आओ। जब भी समीकरण हल करनी होती है तो ऐसे काटते नहीं है स्क्वायर से स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि अब ये फैक्टराइज होगा। अगर आप काट लेंगे तो सॉल्यूशन कम आएंगे। एक्स टू को इस साइड लेके आओ, x two square equal to zero, अब ये फैक्टराइज होगा। ये a square minus b square की फॉर्म में है, a square minus b square होता है a plus b into a minus b, ठीक है। तो ये होगा x one plus x two into x one minus x two is equal to zero, ठीक है। तो दो क्वांटिटी का प्रोडक्ट ज़ीरो तभी होता है जब उनमें से कोई एक ज़ीरो हो या फिर दोनों ही ज़ीरो हो, ठीक है। तो अगर ये ज़ीरो है, अगर ये ज़ीरो होगा तो ये आएगा x one is equal to minus x two, ठीक है। और अगर ये ज़ीरो है, x one minus x two equal to zero है, तो ये आएगा x one is equal to x two, ठीक है ना। और यहाँ पे जो एक्स वन और एक्स टू है ये नेचुरल नंबर है, ये प्राकृतिक संख्या है, ठीक है। और प्राकृतिक संख्या जो है एक से शुरू होती है, एक दो तीन चार पाँच छः अनंत तक, और ये नेगेटिव नहीं होती है। जबकि यहाँ पे क्या आ रहा है, x one is equal to minus x two, ये नेगेटिव आ रहा है। तो क्योंकि एक्स वन और एक्स टू जो हैं ये दोनों नेचुरल नंबर हैं, इसीलिए एक्स वन और जो एक्स टू हैं ये दोनों क्या होंगे, पॉजिटिव होंगे, ठीक है, ये दोनों पॉजिटिव होंगे, इसीलिए x one is not equal to minus x two, ये वाला नहीं होगा, ये वाला लेंगे हम, ठीक है, एक्स वन बराबर एक्स टू, ठीक है, ये नहीं होगा। तो ये आ गया एक्स वन बराबर एक्स टू। इसका मतलब है कि एक्स वन और एक्स टू जो है ये दो अलग अलग एलिमेंट नहीं है, ये दोनों एक ही एलिमेंट है। It means domain, domain N के अलग अलग एलिमेंट्स की इमेज अलग अलग होगी, अलग अलग अवयवों के प्रतिबिंब अलग अलग होंगे, इसलिए जो एफ है ये एक एक ही फलन है, एफ एक एक ही फलन है, वन वन फंक्शन है, इंजेक्टिव फंक्शन है, एक एक ही फलन है, एफ एक एक ही फलन है, ठीक है। अब ऑन टू की चेक करते हैं। ऑन टू चेक करने के लिए हमें चेक करना होगा को डोमेन का हर एक एलिमेंट डोमेन के किसी न किसी एलिमेंट की इमेज है या नहीं है। तो इसके लिए फंक्शन में एक्स को वाई के टर्म में लिखना होता है। यहाँ पे फंक्शन दिया हुआ है y equal to f of x और f of x equal to है एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो x को पहले y के टर्म में लिखेंगे, ये हो जाएगा x is equal to square root y, ठीक है। तो जैसे मैंने पहले क्वेश्चन में आपको बताया था, यहाँ पे हमें देखना होगा डोमेन और को डोमेन को। X belongs to domain set of natural number और y belong and y belongs to codomain set of natural number, तो y भी नेचुरल नंबर है, ठीक है। तो अब हमें यहाँ देखना है कि जब y यहाँ पे नेचुरल नंबर है, वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, फोर हो सकता है, तो कोई भी नेचुरल जब नंबर यहाँ पे रखा जाएगा तो क्या x हमें नेचुरल नंबर मिलेगा, ठीक है। जैसे सपोज फोर रखते हैं, y इक्वल टू फोर रखते हैं, तो फोर का स्क्वायर रूट टू होता है, प्लस माइनस टू आएगा, प्लस टू तो नेचुरल नंबर है, ठीक है। तो ये चेक हमें करना है कि क्या हर एक नेचुरल नंबर के लिए x हमें नेचुरल नंबर मिलेगा। तो अगर हम y की जगह पे टू लें, y बराबर दो लें, कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, y बराबर दो लेने पर यह आ जाएगा x is equal to plus minus square root two, और स्क्वायर रूट टू जो है ये वन पॉइंट समथिंग आता है, इट मीन्स ये नेचुरल नंबर नहीं है, it does not belongs to capital N, ये नेचुरल नंबर नहीं है। इसका मतलब है कि को डोमेन में जो y बराबर दो है, ये डोमेन x के किसी भी एलिमेंट की इमेज नहीं है, क्योंकि दो के लिए y बराबर दो के लिए जो प्री इमेज आ रही है वो स्क्वायर रूट टू आ रही है, जो कि नेचुरल नंबर में नहीं होता है, इस सेट में नहीं होता है। इट मीन्स y बराबर दो के लिए यहाँ पे कोई प्री इमेज नहीं है। इसी तरह से अगर y बराबर थ्री लेते तो स्क्वायर रूट थ्री आता, स्क्वायर रूट थ्री भी नेचुरल नंबर ही नंबर नहीं है, इट मीन्स y बराबर थ्री के लिए भी कोई यहाँ पे प्री इमेज नहीं है, y बराबर थ्री भी किसी की इमेज नहीं है। तो ये कैसा फंक्शन है, ये इनटू फंक्शन है, अंतःक्षेपी फलन है। F आच्छादक, आच्छादक फलन नहीं है, ये आच्छादक फलन नहीं है, अंतःक्षेपी है, मीन्स इनटू फंक्शन है, आच्छादक फलन नहीं है। नेक्स्ट सेकंड पार्ट डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन का। फलन है f of x is equal to x square. फलन तो वही है जैसे पहले वाले पार्ट पे था, लेकिन यहाँ पे डोमेन और कोडोमेन चेंज हो गया है। अब ये है फ्रॉम जेड टू जेड, और जेड होता है सेट ऑफ इंटीजर, पूर्णांकों का समुच्चय, ठीक है। तो सबसे पहले वन वन चेक कर लेते हैं। वन वन चेक करने के लिए डोमेन में दो एलिमेंट सपोज कर लेते हैं, माना एक्स वन और एक्स टू, दो इंटीजर्स हैं, दो पूर्णांक हैं, ठीक है, दो पूर्णांक है, और ये इस तरह से है सच that कि इनके इमेज आपस में बराबर है, x one is equal to x two, ठीक है। और इस परिभाषा के अनुसार एक्स वन की इमेज होगी x one square is equal to x two square. तो जैसे पहले वाले पार्ट में इसको सॉल्व किया था तो ये आ जाएगा एक्स वन बराबर एक्स टू, ठीक है, और एक्स वन बराबर माइनस एक्स टू। तो ये पूर्णांकों का समुच्चय है तो ये नेगेटिव हो सकता है, ठीक है। वहाँ पे हमने ये देखा था कि x one x two natural number है, नेचुरल नंबर नेगेटिव नहीं होते हैं, तो x one is equal to minus x two नहीं होगा, तो यहाँ पे ये हो सकता है। तो एग्जाम्पल दे लेते हैं, ठीक है। कोई से दो इंटीजर ले लो, एक्स वन बराबर ले लेते हैं, कोई से भी ले सकते हैं, चलो दो ले लेते हैं, एक्स वन बराबर दो और एक्स टू बराबर माइनस दो लेने पर, ठीक है। ये दो इंटीजर हमने लिए, तो अगर हम दो का स्क्वायर करें, दो का स्क्वायर आता है फोर और माइनस टू का स्क्वायर, माइनस टू का स्क्वायर भी क्या होता है फोर, ठीक है। तो दो का स्क्वायर और माइनस दो का स्क्वायर, दोनों का स्क्वायर फोर होता है, यानी कि दोनों की इमेज बराबर होगी। दो की इमेज भी चार है, ये चार आएगा, दो की इमेज और माइनस दो की इमेज, दोनों की इमेज आपस में बराबर है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि डोमेन के दो अलग अलग एलिमेंट, जैसे दो और माइनस दो, एक और माइनस एक, तीन और माइनस तीन, तीन की इमेज नौ और माइनस तीन की इमेज भी नौ, कोई सा भी एग्जांपल दे सकते हो कि इमेज दो अलग अलग एलिमेंट की सेम इमेज है, एक से ज़्यादा एलिमेंट की सेम इमेज है, तो जब दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट की सेम इमेज होती है तो फलन एक एक ही नहीं बल्कि मैनी वन होता है, बहु एक फलन होता है। तो इसलिए एफ एक एक ही फलन नहीं है, एफ एक एक ही फलन नहीं है, एक एक ही फलन नहीं है। तो कैसा फंक्शन है, बहु एक, मैनी वन, ठीक है। अब ऑन टू चेक कर लेते हैं। ऑन टू चेक करने के लिए x को y के टर्म में लिखेंगे, फलन है y is equal to f of x, f of x equal to है x square, then x is equal to plus minus square root y, ठीक है। तो अब ये देखना है x belongs to integer, x पूर्णांक है, and y belongs to integer, y भी पूर्णांक है। तो अब हमें देखना है क्या हर एक पूर्णांक का वर्गमूल, इसे ध्यान से समझना होता है ये वाला स्टेप, हर एक पूर्णांक का वर्गमूल, हर एक इंटीजर का जो स्क्वायर रूट है, क्या x integer ही होगा? नहीं, ठीक है। कोई भी एग्जांपल दे सकते हो, y बराबर ले लेते हैं दो तीन चार, चार में तो पूर्णांक आ जाएगा, दो ले लेते हैं, ठीक है। Y बराबर दो लेने पर, लेने पर तो यह आ जाएगा x is equal to plus minus square root two, और square root two is not integer, it does not belongs to integer, ये इंटीजर नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कोडोमेन, कोडोमेन जेड में जो एलिमेंट टू है इसके लिए डोमेन जेड में कोई प्री इमेज नहीं है, ये किसी भी जेड, डोमेन जेड के किसी भी एलिमेंट की इमेज नहीं है, इसलिए यहाँ पे इसे इस तरह से लिखा जा सकता है। अ, पहले वाले पार्ट में मैं लिखना भूल गया था, वहाँ पे भी इस तरह से लिख देना, y बराबर दो और ये कोडोमेन का एलिमेंट है, कोडोमेन ये पूर्णांकों का समुच्चय है, ये कोडोमेन है, ठीक है। Y बराबर दो के लिए, के लिए के लिए डोमेन में किसी भी x का अस्तित्व नहीं है, ठीक है, आ, का अस्तित्व नहीं है, अस्तित्व नहीं है, मतलब y बराबर दो जो दो है ये डोमेन के किसी भी एलिमेंट की इमेज नहीं है, इसके लिए कोई प्री इमेज यहाँ पर नहीं है, तो इसलिए ये फलन आच्छादक नहीं है। F आच्छादक फलन नहीं है, ठीक है। तो ये कैसा फलन है? ये अंतःक्षेपी फलन है, ये इनटू फंक्शन है, ठीक है। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं थर्ड पार्ट इसका। फलन यहाँ पे है f of x equal to x square, वही फलन है जो पहले दो पार्ट में था, बस यहाँ पे डोमेन और कोडोमेन चेंज हो गया, अब यह है from real number to real number, ठीक है। तो एक एक ही चेक करने के लिए डोमेन में दो एलिमेंट सपोज किए, एक्स वन और एक्स टू, इनकी इमेज को बराबर सपोज किया, एक्स वन की इमेज बराबर एक्स टू की इमेज, एक्स वन की इमेज है एक्स वन स्क्वायर और एक्स टू की इमेज है एक्स टू स्क्वायर, तो सेम जैसे पहले दो पार्ट में किया था तो ये आ जाएगा x one is equal to plus minus x two आएगा, ठीक है। तो रियल नंबर है दोनों, नेगेटिव हो सकते हैं, तो एक एग्जांपल ले लेंगे कोई भी, एक्स वन बराबर दो लिया और एक्स टू बराबर माइनस दो लिया, तो दो का स्क्वायर और माइनस दो का स्क्वायर दोनों का स्क्वायर चार ही होता है। इसका मतलब है कि दो की इमेज और माइनस दो की इमेज दोनों की इमेज बराबर है और ये दो अलग अलग एलिमेंट है, तो अगर डोमेन के दो या दो से अधिक एलिमेंट की सेम इमेज होती है तो फलन एक एक ही नहीं होता, वो बहु एक फलन होता है, ठीक है। तो ये एक एक ही फलन नहीं है। ऑन टू के लिए x को y के टर्म में लिखेंगे, यहाँ पे फलन है y is equal to x square, x को y के टर्म में लिखेंगे तो आ जाएगा plus minus square root y, ठीक है। अब यहाँ पे देखना है x belongs to real number and y also belongs to real number, ये भी वास्तविक संख्या ये भी वास्तविक संख्या। तो अब आपको यहाँ पे सोचना है कि क्या हर एक वास्तविक संख्या का वर्गमूल x हमें वास्तविक संख्या मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। अगर देखो, अगर आप यहाँ पे पॉजिटिव लोगे, पॉजिटिव रियल नंबर लोगे वन टू थ्री फोर फाइव, तो x real number होगा, ठीक है। Square root one, square root two, square root three, square root four, square root five, ये सब रियल नंबर है, ठीक है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे नेगेटिव वाला एग्जाम्पल लेना पड़ेगा, कोई नेगेटिव रियल नंबर लेना पड़ेगा y के लिए। तो यहाँ पे नेगेटिव रियल नंबर लिया मैंने, y बराबर माइनस दो लिया, ठीक है। तो y बराबर माइनस दो लेने पे ये आ जाएगा स्क्वायर रूट माइनस टू, ठीक है। और क्लास इलेवेंथ में आपने पढ़ा है कि रूट के अंदर नेगेटिव नंबर अगर हो तो ये रियल नंबर नहीं होता है, ठीक है। रूट के अंदर नेगेटिव है तो ये रियल नंबर नहीं है, ये इमेजिनरी नंबर होता है, काल्पनिक संख्या, ठीक है। तो जब y बराबर माइनस दो लिया तो ये आ गया x equal to plus minus square root minus two, और रूट के अंदर नेगेटिव है तो ये रियल नंबर नहीं है, does not belongs to real number. It means codomain कोडोमेन कैपिटल आर में सेट ऑफ रियल नंबर में जो माइनस टू है, इसके लिए डोमेन में कोई प्री इमेज, पूर्व प्रतिबिंब नहीं है, ये किसी की भी डोमेन के किसी भी एलिमेंट की इमेज नहीं है। तो इसका मतलब ये जो फलन है ये आच्छादक फलन नहीं है, क्योंकि आच्छादक होने के लिए क्या होना होता है, कोडोमेन का हर एक एलिमेंट के लिए डोमेन में एक प्री इमेज होना चाहिए। कोडोमेन का हर एक एलिमेंट डोमेन के किसी ना किसी एलिमेंट की इमेज होना चाहिए, ठीक है। इसी तरह से इस क्वेश्चन के जो बाकी पार्ट्स हैं इन्हें आप अपने आप ट्राई कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। तो अगर किसी क्वेश्चन में या किसी टॉपिक में कोई दिक्कत हुई हो, कोई बात समझ में ना आई हो, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा।